लेकिन आप देखें इसकी ब्लेंडिंग कितनी अच्छी है। अस्सलाम वालेकुम जी, आज मैं आपके साथ ये चार लिपस्टिक्स के शेड जो है शेयर करने वाली हूँ। इसमें से एक बिल्कुल ब्रांड न्यू डब्बी वाला है। क्यों मैं डब्बी भी क्यों शेयर करी हूँ, बहुत वायरल हो रहा है आजकल ये वाला peach silk है ये, और ये बहुत वायरल हो रहा है आजकल, ठीक है। तो मैं ये इसलिए शेयर करना चाह रही थी कि हमारे बहुत सारे लोग जो हैं वो ये ले लेते हैं और उसके बाद उनके फेस पर ये सूट नहीं करता, क्योंकि ये जिनकी बहुत फेयर टोन है या तो उनके साथ जाता है, अगर आपकी मीडियम टू डार्क टोन है तो आप ब्राउन लाइनर होता है उसके साथ यूज़ करेंगे इसको, ठीक है। इसीलिए बहुत सारी हमारी बहनें हैं जो इंस्टाग्राम पे देख के इन्फ्लुएंसर्स को देख कर ले लेती हैं और फिर बाद में वो उनको सूट नहीं करता, लेकिन मैंने भी ले लिया हुआ था और ये मुझे ब्राउन जो है वो लाइनर के साथ ही सिर्फ सूट करता है फेस पर। अगर मैं बग़ैर मेकअप के लगाऊँ तो, यानी बेस ना लगाई हो और blush वगैरह ना लगाई हो तो फिर ये मुझे सूट नहीं करता कलर। अगर मैं चाहती हूँ कि ये मुझे सूट करे तो या तो मैं फुल बेस और blush यूज़ करूँगी, या फिर मैं क्या करूँगी कि अपने, अगर मैं चाहती हूँ कि वैसे ही lipstick लगा लें, जैसे medora की जो lipstick होती है उसमें यही सलाहियत होती है कि अगर कोई डार्क शेड है तो आप वैसे ही लगा लें तो आपका एकदम फेस ब्राइट हो जाता है, ठीक है, एकदम अच्छा लगने लग जाता है अगर आपने सिर्फ lipstick ही लगाई हो तो। उससे आसानी भी हो जाती है, नमाज़ वगैरह पढ़नी हो, वज़ू वगैरह करना हो तो बस वो उतरा और फिर आपने कंटिन्यू कर लिया अपना वज़ू, उसके लिए कोई मेकअप रिमूवर की ज़रूरत नहीं होती। तो यहाँ पे क्या है कि ये वाली अगर मैं लगाना चाहती हूँ वैसे तो मुझे ब्राउन लिप लाइनर लगाना ज़रूरी है, लेकिन अगर आप फुल मेकअप के साथ लगाते हैं तो फिर ये सूट करती है, ऐसे ही सूट नहीं करती। लेकिन अब मैं क्योंकि इतना ज़्यादा हैवी बेस का मेकअप डेली बेसिस पे तो होता नहीं है, इसीलिए मैं इसको किस तरह यूज़ करती हूँ मैं वो भी एक्सप्लेन करूँगी। लेकिन पहले मैं कुछ ऐसे शेड्स शेयर करूँगी, ये तीन, जो कि हम नॉर्मल डेज़ पर भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें से जो ये है ना एक fiesta, ये वाला भी कलर जो है ये नॉर्मल नहीं लगाया जाता, बिल्कुल peach silk की तरह इसका भी हिसाब। तो ये कैसे इस्तेमाल कर रही हूँ, peach silk कैसे इस्तेमाल कर रही हूँ, और जैसे मैंने कहा कि ये मेकअप के साथ फुल मेकअप आपने बेस लगाई हुई है, blush लगाए हुए तब चलते हैं, या फिर अगर आपने वैसे यूज़ कैसे करना है उसको मैं इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को आगे एक्सप्लेन करती हूँ। तो पहले हम बात कर लेते हैं इन दो कलर्स की जो मेरे फेवरेट हैं, और ये आप चाहे आपने जो है वो मेकअप किया है चाहे आपने मेकअप नहीं किया, यानी कि आपने सिर्फ मॉइस्चराइज़र सन ब्लॉक लगाया, तो आपका ये वाले दो कलर्स बहुत बेहतरीन चलते हैं। इसमें से पहला कलर जो मेरा मोस्ट फेवरेट है, जो पहला कलर मैंने अपनी बड़ी बहन और अपनी अम्मी वगैरह के मेकअप में से लगाना शुरू किया था, वो था ये coffee. ये मुझे तब भी सूट करता था और अब भी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सूट करता है। तो ये जो coffee शेड है, अच्छा एक बात एक और बताऊँ, हम लोग ना सिर्फ नाम पर के चले जाते हैं। मैंने जब कारफोर में जाकर पूछा उनसे कि आप प्लीज़ बताएं मुझे ये वाला peach silk चाहिए, तो उन्होंने कहा आप नंबर याद किया करें। फिर एक दुकानदार था उसने भी मुझे कहा कि नंबर याद रखा करें, तो नंबर से जो है वो बहुत आसानी से हम ढूंढ लेते हैं। अच्छा, अब ये जो coffee है ना, ये शेड है 225, तो आपने नंबर याद रखना है। अच्छा, अब इसको थोड़ा सा मैं आप लोगों को स्वैच भी करके दिखा देती हूँ, जिन लोगों के पास है उनको पता होगा। ये देखें, और जब ये धूप में ना, वैसे तो ये बिल्कुल लाइक ब्राउन पीच, ब्राउन और you know peach colour है, लेकिन जब इसको हम लगाते हैं ना धूप में, तो धूप में ये हमें थोड़ा सा पीच टोन भी देता है, यानी पिंकिश टोन भी देता है, ठीक है। तो ये है ये वाला कलर। उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देती हूँ। तो ये आप लोगों ने 225 अगर आप चाहते हैं कोई डार्क कलर यूज़ करें ये ले लें, ये बहुत बेहतरीन है, ठीक हो गया। एक ये कलर है raspberry, ये भी इतना बेहतरीन कलर है, ये देखें, ये देखें कलर इसका, ये भी बहुत अच्छा है, बहुत बेहतरीन कलर है। तो ये दोनों कलर जो हैं ये बहुत ज़्यादा आपके मेकअप के बगैर चल जाएंगे। इसकी टोन जो है वो थोड़ी सी है, तो वैसे तो सिमिलर ही लग रहे होंगे, लेकिन थोड़ा ब्राउन में चला जाता है, और ये वाला जो है ये चला जाता है थोड़ा सा पिंकिश और raspberry टाइप से टोन में, लेकिन ये लाइट पिंक में नहीं जाता, जो कि अच्छी बात है। तो आपका चाहे गंदमी रंग है या आपका बिल्कुल ही फेयर रंग है या आपका दरमियाना रंग है, उसके साथ ये बहुत बेहतरीन जाएंगे। उसके बाद अगले कलर की तरफ, तो ये तो दो कलर दिखा दिए, raspberry और एक कलर था हमारे पास ये coffee. ये तो आप मस्ट ले लें, अगर आप चाहते हैं कि कोई बस कलर हो जो हम घर में भी फ्रेश लगें तो आप ये ले लें, ये लगाया और आपका काम हो गया। अब चलते हैं आगे, वो दो कलर्स जो मैं मेकअप के साथ, फुल मेकअप के साथ अच्छे लगते हैं। पहले हो गया हमारे पास fiesta और ये है शेड 201। अच्छा, एक मैं शेड का शेड हमारे पास 553, ठीक है, इसको हम ऐसे नंबर आपने नोट कर लेना है। अच्छा, उसके बाद है हमारे पास fiesta, आराम से आपको 280 की मिल जाती है, और ये है fiesta. अच्छा, ये है शेड 201। अब मैं कहूँगी आप ये ले लें, क्यों ले लें? क्योंकि जो लड़कियां लिक्विड जो blush ऑन है ना, पाउडर blush, उसका भी इंशाल्लाह मैं रिव्यू दूंगी। मैंने लिटरली नोट किया है कि सनब्लॉक के ऊपर आपने आराम से कोई भी blush ऑन लगा ले, पाउडर लगा ले, या मैंने महंगे से महंगा जैसे कि कलर स्टूडियो का उसका भी रिव्यू दिया हुआ है अपने चैनल के ऊपर, आप वो लगा लें बेशक, वो दोनों के दोनों जो है ना कुछ टाइम बाद मिट जाते हैं। जबकि मैंने ये peach silk जो है ये लगाया था और रात तक, यकीन करें रात तक, यानी मैंने इसको लगाया था तकरीबन चार बजे के करीब, नहीं चार नहीं बल्कि उससे पहले तीन बजे के करीब दोपहर को, और उसके बाद ये मेरा कितनी देर तक चला, ये मेरा चला रात नौ से नौ बजे तक, हाँ नौ बजे तक कंप्लीट ये मेरे फेस पर रहा। और मैंने इसको, यानी इसको भी, fiesta को भी और peach silk को भी, peach silk का नंबर है 552 और fiesta का कलर है 201, इन दोनों को मैंने यूज़ किया था और बहुत ही अच्छा जो है वो लुक आई थी चीक के ऊपर। यानी जब आपके पास ऐसे कपड़े हैं जिनके अंदर से आप रेड, जिनके साथ आप रेड lipstick यूज़ कर रही हैं, तो वहाँ पर आपने यूज़ कर लेना है ये peach silk. और बिल्कुल इसको प्रॉपर जैसे blush लगाते हैं ना, क्रीम blush, बिल्कुल वैसे, या पाउडर ब्रश blush लगाते हैं उसको वैसे यूज़ करें। इस तरह आपकी blush की झंझट छुट जाएगी। मैंने इतने blush लिए हैं मार्केट में जो कि पाउडर भी अच्छे हैं और ट्राई भी किए हैं, लेकिन सबसे बेस्ट जो स्टे मैंने लिटरली देखा, ये आपको एक्सपेरिमेंट करना है, आप करके देख लें, आप इसका स्टे देखेंगे, खुद आप देखेंगे ये नहीं उतरती जब तक आपका चेहरे से कोई रब ना कर दे। जबकि जो blush होते हैं, चाहे पाउडर blush हो, चाहे आपके पास blush हो जाए वो कलर स्टूडियो का पिंक वाला, वो अच्छे बहुत लगते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अगर मैं बात करूँ तो पाउडर वाला जो है ग्लैमरस का मेरे पास है, और मैंने मेरे ख्याल से रिवाज वालों का भी यूज़ थोड़ा बहुत किया था, पर वो सब उड़ जाते हैं कुछ टाइम के बाद, अनलेस और अनटिल आप मेकअप फिक्सर जो है वो अप्लाई ना करें उसको अपने फेस पे चिपकाने के लिए। मेकअप फिक्सर जो होता है ना वो आपके चेहरे पे मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग रखता है। और जो मेकअप आपका लगाते हैं ना, एक तो मेकअप फिक्सर होता है और एक होता है मेकअप सेट, एक सेटिंग स्प्रे होता है। सेटिंग स्प्रे बेसिकली सिर्फ आपके फेस को हाइड्रेट करता है, तो लोग अक्सर का सेटिंग स्प्रे भी ख़रीद लेते हैं, वो नहीं आपने ख़रीदना। अगर आप चाहते हैं कि आपका चेहरे पर मेकअप रहे और टस से मस ना हो तो आपने यूज़ करना है मेकअप फिक्सर, ठीक है। मेक सेटिंग स्प्रे नहीं ले आना, वो हाइड्रेट करता है बस आपके फेस को। तो आपने तो वो अगर आप ना लगाएं तब तक आपका जो blush है वो नहीं टिकेगा। लेकिन इनको बगैर किसी सेटिंग स्प्रे के, बगैर किसी blush के मैंने लिखा है, अनलेस और अनटिल बहुत ही को हाई फाई ब्रांड हो और वो स्टे कर जाए। तो इनकी ब्लेंडिंग भी बहुत अच्छी है। और हकीकत की बात है, मैं इसकी ब्लेंडिंग कभी स्पंज से नहीं की, जैसे कलर स्टूडियो का जो मेरे पास पिंक blush है उसको मैं उसके साथ करती हूँ, ब्यूटी ब्लेंडर के साथ करी होती हूँ, लेकिन इसके अंदर सिर्फ मैंने यूज़ किया अपने हाथ और उसको अपने स्किन की चीक बोन के अकॉर्डिंग और ऊपर की तरफ, यानी जो हमारा हाइटेड blush होता है उस तरह मैंने लगाया और बहुत अच्छा चला। चले जी, अब बता दूं इन दोनों को ही मैंने blush यूज़ किया, तो इतना तो मैंने आपको सारी तमहीद जो बांधी है वो ये है। कलर इसका बताती हूँ, अगर तो आपका फेयर टोन है ना तो माशाल्लाह बड़ा प्यारा लगेगा ये कलर। दिखने में भी आपको ये बहुत ब्राइट लग रहा है, लेकिन जब आप लगाएंगे ना इसको, वो तमाम लड़कियां जो मेकअप के बेस के बगैर लगाएंगी या फिर पूरा यानी प्रॉपर मेकअप नहीं किया होगा, आई मेकअप वगैरह, तब तक ये अच्छा नहीं लगेगा। अगर वैसे इसको लगा लेंगी इन दो कलर्स के मुकाबले में, ये coffee है और ये है raspberry, इन दो कलर्स के मुकाबले में ये वाला जो कलर है ये अच्छा नहीं लगेगा, अनलेस और अनटिल आप बहुत फेयर हैं या आपका जो है वो कॉम्प्लेक्शन, अगर आपका कहीं भी कॉम्प्लेक्शन, जैसे आप बेज टू है या बेज वन, बेज टू वाला जो बेसिकली यूज़ करते हैं, आइवरी टू यूज़ करती हैं जो हमारी बहनें बेस की, वो थोड़ा मीडियम टोन चली जाती है, वो भी एक्स्ट्रा फेयर नहीं होता, वो फेयर होता है लेकिन एक्स्ट्रा फेयर नहीं होता, तो उनको ये बगैर बेस के सूट नहीं करेगा। बेस के साथ लगाएंगी बहुत अच्छा लगेगा। थोड़ी सी मेरी lipstick टूट भी गई है और ये देखें मैं आपको इसकी ब्लेंडिंग दिखाती हूँ इस lipstick की, ये देखें कितना अच्छी ये देखें ब्लेंड हो रहा है और इतना बेहतरीन ये। अब तो खैर मैंने इसके साथ भी मिक्स कर दिया, लेकिन आप देखें इसकी ब्लेंडिंग कितनी अच्छी है, ठीक है। तो ये हम अक्सर औकात गलतियाँ करते थे, हमारी अम्मियाँ बचपन में से, मैं उनको देखती आ रही हूँ इस तरह ही वन lipstick makeup करते थे, लेकिन माशाल्लाह उनके कॉम्प्लेक्शन भी बड़े चिट्टे और ना दाना कोई निकलना, तो हम समझते थे कि शायद वो है धोखा, लेकिन उनके hacks जो हैं वो आज लोग बता रहे हैं। अच्छा जी, ये आ गया जी हीरो peach silk। अक्सर औकात हम इन्फ्लुएंसर्स को देख के ले तो लेते हैं, और मैंने जब ली और जब मैंने लगाई, मैंने कहा हो मैं क्या लग रही हूँ, तो मुझे रियलाइज़ हुआ क्योंकि मैं बिल्कुल मेकअप के बेस के बगैर लगा रही थी, तो मैंने कहा ये मैंने क्या किया। तो पहले तो मुझे हिम्मत मिली इस चीज़ से कि अच्छा मैंने जो है वो इसको ब्राउन लाइनर्स के साथ लगाना है, लेकिन अगर वो नहीं है तो बेस के साथ लगाना है, तो बहुत अच्छा लगेगा, सुपर डुपर अच्छा लगेगा। लेकिन फिर जब मैंने इसका कमाल देखा blush के तौर पे, और मैं उन दिनों blush ढूंढती फिर रही थी, तो मैंने कहा भाई बड़ा अच्छा कर लिया जो मैंने ये ले लिया, इसलिए आप लोग ये ले लें और अगर आपको सूट करे नहीं करे वो बात की बात है, लेकिन ले ज़रूर लें क्योंकि ये blush कमाल का लगता है, कमाल का। जब आपका रेड पे ऐसा कोई ड्रेसेस का रेड टोन है और पिंक की तरफ नहीं जा रहे तो आप ये वाला blush यूज़ करें, और अगर पिंक की तरफ जा रहे हैं तो fiesta जो दिखाया है वो। अब इसका भी मैं आप लोगों को ना स्वैच फिंगर्स पे दिखा देती हूँ, ये देखें। और इसकी जो कमाल ब्लेंडिंग होती है मेरे फेस पर, मैं कहती हूँ मैंने इसको पहले क्यों नहीं लिया और मैंने क्यों जो है वो इसको, चलें थोड़ा सा यहाँ दिखा देती हूँ, मैंने क्यों इसको नहीं यूज़ किया। ये देखें, ठीक है, इसको हम ब्लेंड कर लेंगे और ये देखें कितना अच्छी इसकी ब्लेंडिंग है। मैं फिंगर में भी देखा, और मैं सिर्फ फिंगर से ब्लेंड करती हूँ। गर्मियों में तो और अच्छा ब्लेंड होगा कि सर्दियों में वैसी जिनकी ड्राई स्किन है वो ये वाला ही यूज़ करें। गर्मियों में तो बहुत अच्छा ब्लेंड हो जाएगा, लेकिन ये क्या होता है वैसे ही matte lipsticks होती हैं, लेकिन गर्मियों में ना थोड़ी सी शाइन दे देती हैं, पर सर्दियों में तो ये बिल्कुल ही मैट लगती हैं। और अगर आप चाहते हैं और ज़्यादा मैट हो तो आपने इसको क्या करना है कि इसको आपने लगाने के बाद अपने होंठ जो है टिश्यू से एक दफ़ा डैब कर लेने हैं, फिर ये टस से मस नहीं होती। और जितना डार्क कलर से raspberry लगा लें या coffee लगा लें, आप तीन चार घंटे बाद उसको टिश्यू से साफ़ करेंगे, आपके होंठ पर एक टिंट छोड़ जाएगा। तो ये सारी लिपस्टिक्स हैं जिनका मैंने आपको रिव्यू दिया। ये वाली है peach silk, ये आपके चीक पर भी सूट करेगी। ये fiesta सॉरी सॉरी थोड़ी सी टूट गई है, लेकिन मैं इसको अभी भी यूज़ कर raspberry वो भी दिखा देती हूँ आप लोगों को। ये आ गई जी raspberry. और उसके बाद जो लास्ट है हमारी वो है हमारा coffee. अगर आपने इनमें से कोई blush के तौर पे भी लेनी है ना, थोड़ा डार्क blush लग जाएगा इन दोनों से, coffee से। ये coffee है, ये raspberry है, और आप देख सकते हैं कि मैंने कितनी यूज़ की हुई है raspberry, ठीक है, जबकि coffee भी ऑलमोस्ट उसके इक्वलेंट है, थोड़ी ज़्यादा है। फिर अभी ये वाली तो अभी स्टार्ट है और ये बेचारी टूट गई थी गलती से। तो ये आप ये तीनों चारों कलर्स ले लें, आपका ये ऑलमोस्ट हज़ार में आ जाएंगी ये चार, और ये दोनों blush के तौर पे यूज़ हो जाएंगी, और वैसे भी अगर कभी आपने हैवी makeup किया तब भी यूज़ हो जाएंगी, और ये दोनों इस्तेमाल हो जाएंगी आपकी वैसे ही स्किन को के ऊपर ग्लो इफेक्ट देने के लिए। सन ब्लॉक लगाया और एकदम लगा लिया, blush भी लगाना है इसको ऐसा लगा लें। आपने मुंह धोया वज़ू करने के लिए, एक दफ़ा आपने साबुन से मुंह धो लिया, आपका वो ईजीली उतर जाएगा blush, और तो आपका वज़ू भी हो जाएगा। तो यही लिपस्टिक्स ले लें, सन ब्लॉक ख़रीद लें, आपका काम हो गया। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी।